इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्रुत संवर्धक समूह गुरु भक्त परिवार, श्री चंद्रदीप जी आगरा, श्री नितिन काला हैदराबाद, श्री विकास जैन इंदौर, श्री मानस जैन टीकमगढ़, श्री दिनेश जैन अल्ली टीकमगढ़, श्री राजीव जी जैन सहारनपुर, श्री नवीन जी छतरपुर, श्री शिवम श्रेयांश जैन भिंड, श्री उदित जैन तन्मय जैन सहारनपुर, श्री हैप्पी भैया शाहगढ़, श्री शशांक जैन आरा बिहार, श्री प्रवीण जैन आगरा, श्री नितिन कासलीवाल औरंगाबाद।
गंगवाल जी आपका घर आपका है ना, आपने ही बनाया था, पिताजी ने बनाया था, पिताजी ने बनाया था, हाँ पिताजी ने बनाया था। देखना दृष्टि कैसे बदलती है। भैया आपका घर है ना, ये ऐसे ही मेरी धर्मशाला है, पीछे जो है ना वो कीर्ति नगर हमारा, यानी जगदीश भैया मेरा घर, आपका कैसे मेरा है। आप पाटनी जी बाजू वाला घर मेरा, आपका नहीं। सही है ना, सत्य है? देखो ऐसे ही बोलते हैं काला जी महाराज जी के पास जैसे ही जाए ना, महाराज जी कहीं दुकान, कहीं किसी भी नगर में या कहीं से निकल जाएं गंगवाल जी, जब भी आप लोग रहते हैं, देखो महाराज जी अपना घर,
आप ही का बेटा, आप ही का बेटा।
महाराज जी आपकी दुकान, आपका ही बेटा। भैया सत्य है ना? हाँ तो मैं बोल रहा हूं मेरा है पाटनी जी, ये पीछे वाला भवन मेरा, और कीर्ति नगर में जहां चतुर्मास होना है वह धर्मशाला मेरी। अब टेंशन हो गई जगदीश भैया को, महाराज जी यहीं मठठना बना के रहने लग जाए, पता चला मेरा बोल दिया, अब पूरा कुछ परिवर्तित हो गया यहीं पे। अब महाराज जी को, भैया जब तक महाराज जी दो चार दिन के लिए आए ना मनीष, तब तक आनंद, नहीं तो आशीष भैया से पूछना, ज्यादा बारिश हो जाए तो आनंद नहीं आता, ज्यादा बारिश हो जाए तो आनंद नहीं आता। दो चार दिन तो आए तो अच्छा लगता है, लेकिन दो चार दिन आए तो इनका है ना। अभी हमारा कक्ष देखा, किस किस ने देखा हमारा कक्ष देखा? माँ हमारा कक्ष आप देखे नहीं देखा? आज देख लेना हमारा कक्ष है ऊपर, यानी हमारा कक्ष है। भैया जितने लोग हैं देवेंद्र भैया, जिसके घर में रह रहे हो वह आपका घर है ना, जिसके घर में नहीं मतलब जिस घर में रह रहे हो आपका घर है। कितने साल से रह रहे?
हाँ, चालीस साल से।
जन्म से।
उसके पहले कौन रहता था? दादाजी, पिताजी, दादाजी रहे ना, तो वह उनका था कि आपका घर है? अरे बता दो काला जी, घर आपका है? आप क्या बोलोगे, नहीं है कि है? आपका है ना। ये ये निर्णय चल रहा है, ये अन्यत्व भावना चल रही है, जिसे मैंने अपना माना हुआ है वह मेरा है कि नहीं, यह भाव मैं अपने अंतरंग में जागृत नहीं कर पाता हूं और उसमें इतना ममत्व लगा लेता हूं कि यदि कोई गाड़ी पे खरोंच आ जाए सोगानी जी, तो दिल पे खरोंच लगती है। रवि भैया, घर अपना है ना? घर अपना है कि पराया, यही विचार करना है। मैं जिस घर में बैठा हूं ये मेरा है, कोई दूसरा बोल तो दे मेरा अधिकार है, मेरा भाई बोल दे कि आपका नहीं है। हाँ जी जी, आपके घर पे आपका ही भाई, सगा भाई बोल दे ये मेरा घर है तुम्हारा नहीं है, तो दुख होगा कि नहीं? लड़ने भिड़ने सब करने तैयार है। जिस संपत्ति पे आप अधिकार बताए हैं उसको संपत्ति को कोई दूसरा बोल दे मेरी है, तो आपकी है ना। यही निर्णय अन्यत्व भावना करा रही है, किसी से अलगाव की स्थिति प्रस्तुत करना नहीं है। पृथकत्व की भावना यही कह रही है, जिसे मैंने अपना माना है ये सब संबंध थे, उसमें जितना अमत, ममत्व मैंने स्थापित कर लिया, जिस भाई से अपनापन था वही संपत्ति के रात में पराया दिखता है। लेकिन ये निर्णय होता ना भाई मेरा है ना संपत्ति मेरी है, कुछ दिन मेरे पास रही इसलिए मैंने उसे अपना मान लिया है। ये नाम है अन्यत्व भावना। गंगवाल जी, घर आपका है ना? आप निर्णय तो कर लो। जो चीज आपकी होती है आपसे कोई पृथक कर सकता है क्या? जो चीज आपकी है आपसे दूर जाना चाहिए क्या? तो घर आपका है ना?
कपड़ा तो है नहीं है अपने।
बस यही निर्णय मां, संसार में मेरे साथ जाने वाला कुछ नहीं है, इस बात का निर्णय नहीं करता और उसमें अपना अपनत्व और ममत्व इतना गहरा कर चुका हूं कि यदि उसे टच भी कोई कर दे तो उस पर जंग छिड़ जाए। महाभारत का युद्ध किस पे हुआ भैया? महाभारत का युद्ध किस पर हुआ?
पांच गांव
जो गांव, ये मेरा स्थान तो मेरा है, लेकिन पांच पांडवों के जो पांच गांव हैं वे भी मेरे हैं।
वो भी नहीं देना चाहते।
महाभारत का कारण क्यों बढ़ा, क्यों बना? जिसे मैंने अपना मान लिया उसके लिए मैं युद्ध करने तैयार हूं। भैया ये अपना था और है कि नहीं है, इस बात का निर्णय ही अन्यत्व भावना कराती है। माँ, जैसे घर आपके हैं ना, जिन घरों में रहते हो माँ, वह घर सब आपके हैं।
अच्छा ऐसे नहीं, ये क्या हो जाता है जानवी जी, ये माँ, माँ बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा अभ्यास चल रहा है और बारह भावना यही अभ्यास करने का काम है। भावना जो भी होती है वह अभ्यास के लिए है। जो चीज़ें बार-बार आपके जीवन में आए, जो चीज़ बार-बार आपके जीवन में विचार में आती है, वही परिणति हो जाती है और वही तुम्हारा चारित्र बन जाया करता है। अब जैसे जैसे भाव बदलते हैं आपके परिणाम बदलते हैं और भाव परिणाम बदलते बदलते आपका जीवन बदलने लग जाता है। माँ, जैसे आप दो दिन से चुप रहने की अभ्यास डाल रहे हो, ऐसा अभ्यास ही तो डालना है। बस घर में ऐसा चुप रहने लग जाओ, बस आनंद ही आनंद। भैया यही अभ्यास चाहिए। jinvani के सामने जो आनंद आ रहा है, ये इतनी देर और इतनी शांत, सब इतने ही है ना शांत। भैया यहाँ सब लोग बैठे हैं, इधर वाले भी और इधर वाले भी, तो ये घर में इतने ही शांत रहते ना। बस माँ यही शांत रहने के परिणाम डालने का काम यह jinvani माँ करती है। हमारे परिणाम बाह्य वस्तुओं में इतने लिप्त हो गए हैं कि उसमें यदि कोई भी मेरा कुछ कह दे कि ये मेरा है, भैया आपने यहाँ पर अधिकार जमाया है पिताजी के मकान पर, कहते हो मेरा है, और पिताजी को घर से बाहर निकाल दिया जाता है। यानी ये, ये वसुंधरा कोई की ना भाई, ये वसुंधरा भैया भूमिपतियों, सब भूमिपति हैं यहाँ, ज्ञानी भूमिपतियों, बताओ किसी पर स्त्री को अपनी स्त्री कहना व्यभिचार है कि नहीं? तो जिस भूमि को आप अपनी, आप अपने को भूमिपति कह रहे हो, वह भूमि ने कब कहा कि मैं तुम्हारी पत्नी हूं? पर वस्तु ने कब कहा कि मैं आपकी हूं? और पर वस्तु पर निगाह डालने वाला जगत में अच्छा नहीं कहलाता। इसलिए यह परम अध्यात्म विद्या रवि भैया यही कहती है, अपना होने पर भी अपना नहीं है, यह निर्णय हो जाए तो दुख बंद हो जाए। माँ देखना, और अच्छे से और अच्छे से समझते हैं मनीष भैया। माँ जिस घर में रहते हो वह आपका घर है ना? अरे बता दो सत सत्य, जिस घर में रहते हो वह आपका घर है ना? तो जिस घर में आप रहते हो माँ, उसी घर में जन्मे हो ना? अच्छा, उस घर में नहीं जन्मे, तो जिस घर में आप जन्मे हो वह आपका घर है ना? वो नहीं है? अरे जिस जयपुर में जन्मे सब, जिन जो जो जयपुर में बहुत कम लोग होंगे, हो सकता है दस पाँच परसेंट जयपुर वाले भी हों, लेकिन जिस घर में जन्मे वह आपका घर है कि नहीं है? नहीं है ना। जिस घर में आप रहते हो वह आपका घर है ना? अच्छा माँ, जिस दिन आपकी विदा हो रही थी तो रो क्यों रहे थे?
माँ जिस दिन आप शादी करके जा रहे थे तो भैया जगदीश भैया ये सब रो रहे थे, वो बहुत इतने रो रहे थे कि काला जी भी प्रभावित हो गए कि पता नहीं क्या होने वाला है, मैं कहीं कष्ट में तो नहीं ले जा रहा हूँ दूसरे को। काला जी सत्य है कि नहीं? कई लोग तो रोने लग जाते रवि भैया, वो अगर बाजू वाला रो रहा है तो गंगवाल जी ऐसा तो नहीं हुआ था कि वो रोना चालू हुए और इतने जोर से रोए कि अपने भी आंसू आ गए कि भैया गलत तो नहीं कर दिया मैं किसी की लड़की को लेके और दूसरे के घर में ले जा रहा हूं। माँ किसके घर ले जा रहे थे? पराए घर जा रहे थे इसलिए रो रहे थे ना। माँ पराए घर जा रहे थे इसलिए आंसू आ रहे थे ना। आपका घर कौन सा है? माँ पराए घर में रहते हो ना आप, आपका घर वो नहीं है ना जिसमें आप जन्मे, वो पराया है। देखना फिर क्या हुआ गंगवाल जी, एक दिन जब आना था आपके साथ में तब कह रहे थे, रो रहे थे, पराया घर है, और विदा होके पहुंची, पहली बार विदा होके अपने पीहर में पहुंची और दस दिन पंद्रह दिन बीस दिन हो गए ना। अब यही माँ कहती है, माँ अब जाना है अपने घर। माँ पंद्रह दिन पहले, बीस दिन पहले, महीने भर पहले जो अपना घर था वह पराया हो गया, और जो पराया घर था वह अपना हो गया। किसके कारण? माँ फिर रो रहे थे जगदीश जी, फिर रो रहे थे, माँ अपने घर जाना है, यहाँ कब तक रहेंगे? और अगर नए लेने वाले नहीं आए पराए घर वाले तो फिर रोना प्रारंभ कि वे आ नहीं रहे। घर कौन सा है? माँ निर्णय तो कर लो, घर कौन सा है? यही निर्णय चल रहा है। जिस घर में मैं कुछ दिन रहने लगता हूं उसे अपना मानने लगता हूं, और जो पराया घर है उसको मैं, जो अपना था उसको पराया कहने लगता हूं। यही परंपरा चली आ रही है और यही निर्णय आपके अश्रुपात का कारण बन रहा है। वही पराया वही अपना, दोनों अपने और पराये के बीच में अश्रुपात की धारा। रवि भैया विचार करें। झांसी जी घर अपना है, बस जैसे ये घर का निर्णय हो रहा है यही अन्यत भावना सिखा रही है जिससे मेरी प्रीति बढ़ती जा रही है। मनीष भैया देखो, ये युवा बैठे हैं पीछे कुछ, वो पीछे युवा हैं और ज्ञानी युवा, अभी इनसे पूछे ना, अगर जिनकी मतलब बैंड बाजे नहीं बजे जिसके, बाकी तो आप लोग के देखो हमारे साथ तो रोज बजते हैं, रुपेश, हाँ, एक बार बजे तुम्हारे, हमारे साथ रहते जोशी जी, वो जोशी जी बच गए, बच गए। रोज बजते नहीं बजते? हमें तो लगता है कि रोज ही बजते होंगे, नहीं बजते? एक ही दिन बजे भैया, एक दिन बजे आपके वो बाहर वाले भैया, या तो बाहर वाले रोज बजवा लेते या एक बार बजवाए हैं, अब रोज बज रहे हैं। अब जो है देखो कितने खुश हो रहे हैं भैया। बैंड बाजे बजे, देखना जो युवा हैं ये क्या कहते हैं, बड़े अच्छे समझदारी से रुपेश कहते हैं महाराज पहले मिल गए होते ना तो काम बन जाता। रुपेश सत्य ना? सत्य है बेटा, ऐसे ही सब कहते हैं। जब काम बिगड़ जाता है ना तभी कहते हैं कि काम बन जाता। और अगर कोई कहता आचार्य श्री के समय आए तो थे बारह में, तब काम बना लेते। बारह में आए थे ना बहुत सारे यहाँ पे, जब जिनके बैंड बाजे नहीं बजे थे वो लोग थे, लेकिन सबने अब जो है <laughs> तो क्या हुआ भैया, इन युवाओं से पूछो ना तो ये कहते हैं अगर इनको वैराग्य की ओर पाटनी जी अगर कोई बोल दे, अगर आ जाए, बहुत दुर्लभ है, दुर्लभ से दुर्लभ परिणाम है कि इस संसार को छोड़ने के भाव बने। अनंत काल से इन्हीं भोगों के बीच बैठा है और महावीर भगवान भी इन्हीं भोगों के बीच से निकले। कोई भी इस जगत के भगवान दूध के धुले नहीं थे, चाहे aadinath भगवान हो चाहे महावीर भगवान हो, सब के सब जीव अनंत काल से घोर पापों में फंसे हुए थे, लेकिन जिस दिन निकलने का भाव हुआ तब सत्यार्थ समझ में आ गया, जिसे मैंने अपना माना था उसे छोड़ के जाना पड़ेगा। अन्यत्व भावना आपसे यही कह रही है, जिसे आपने आज तक अपना मान के रखा है उसे नियम से छोड़ के जाना पड़ेगा। इसका निर्णय जिस दिन हो जाएगा उस दिन जाने के बाद भी अश्रुपात नहीं होगा। ये वैराग्य भावना, ये बारह भावना का अर्थ है वैराग्य की चन्नी और वैराग्य की पोषक। अगर किसी को कहा गया है उसका नाम बारह भावना, माँ जैसी जैसी भावनाएँ होती जा रही हैं वैसे वैसे आपका चारित्र निर्मित होता जा रहा है। बारह भावनाओं को भूल गए हैं, इसलिए आसक्ति बढ़ती जा रही है, विरक्ति कम होती जा रही है। यानी भोगों की ओर आसक्ति क्यों बढ़ रही है? क्योंकि सुबह से उठ के वही सुनते, वही देखते और चौबीस घंटे वही करते, इसलिए तो विरक्ति के भाव, बारह भावनाओं का चिंतन साल में एक आध बार पढ़ ले, वह भी दुर्लभ है।
ये भावना जो है रवि भैया, ये बहुत बड़ी प्रक्रिया है। मनीष, एक पाषाण लेना जयपुर में तो मूर्तिकार बहुत बैठे हैं, आपने देखे भी होंगे। तो ये जितनी बड़ी मूर्ति है, इतनी बड़ी मूर्ति थोड़ी ना थी, पाषाण तो बहुत बड़ा था। तो पाषाण पर मूर्तिकार ने हथौड़ा मारना प्रारंभ किया, तो हथौड़ा जो पहला मारा उससे पाषाण टूट गया था क्या? नहीं टूटा था। तो फिर जो अंतिम हथौड़ा मारा गया था उससे पाषाण टूटा था, सत्य ना भैया? पहला से नहीं टूटा, अंतिम से टूटा, रुपए सत्य है। तो पहला मारा क्यों? अंतिम ही मारना था ना भैया। रवि भैया, पहला मारा क्यों? अंतिम से टूटा ना कि पहले से भी टूटा? मां, अगर पहले से नहीं टूटा होता तो अंतिम छैनी और हथौड़ा पड़ते से अंतिम चट्टान नहीं टूट सकती थी। अगर पहला हथौड़ा मारा गया है, उसकी शक्ति क्षीण हुई है, वही शक्ति क्षीण होते होते बार बार मारी जाए तो वही उस पाषाण के टुकड़े टुकड़े कर देती है। मां, यही प्रक्रिया भावनाओं की है। पहला हथौड़ा लगता ही नहीं है कुछ हुआ। हमारे अंदर में ये प्रवचन जा रहा है ना, पहला हथौड़ा, कईयों ने तो सुना ही नहीं होगा ऐसा कुछ होता है। ये पहला हथौड़ा है, यानी कुछ असर नहीं दिखेगा लेकिन असर हुआ है। बस चार महीने पड़ जाए तो चालीस तो निकल ही जाए, लेकिन हम बड़े अच्छे हैं जगदीश भैया, बड़े अच्छे हैं, हम पढ़ने ही नहीं देते। नहीं तो क्या करा, अगर छैनी से पढ़ने लग जाए ना ज्ञानी, तो सारी खोट दूर हो जाए और जो जो खोट है वो तुरंत दूर होती जाए। लेकिन हम क्या करते हैं, कभी इधर का मारा कभी उधर का मारा, तो चोट तो पड़ती है लेकिन असर नहीं कर पाती है। माँ एक ही जगह बार बार चोट करी जाए की जाए तो वह पाषाण खंड भी चूर चूर हो जाया करता है। बस भावनाएं यही करती हैं, बार बार आप इन संसार की भावनाओं से विरक्त होइए, बार बार अपने अंदर ये भावना भाइये, एक दिन ऐसा होगा कि एक सौ अड़तालीस कर्म की ये शिलाएं टूट टूट कर नष्ट हो जाएंगी।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्रुत संवर्धक समूह गुरु भक्त परिवार, श्री चंद्रदीप जी आगरा, श्री नितिन काला हैदराबाद, श्री विकास जैन इंदौर, श्री मानस जैन टीकमगढ़, श्री दिनेश जैन अल्ली टीकमगढ़, श्री राजीव जी जैन सहारनपुर, श्री नवीन जी छतरपुर, श्री शिवम श्रेयांश जैन भिंड, श्री उदित जैन तन्मय जैन सहारनपुर, श्री हैप्पी भैया शाहगढ़, श्री शशांक जैन आरा बिहार, श्री प्रवीण जैन आगरा, श्री नितिन कासलीवाल औरंगाबाद।